हेलो विडियो काम बेक to my channel simplified study तो आज की वीडियो में करने वाले हैं audio visual aids and powerpoint presentation तो आज की वीडियो में इसका meaning जाने गे और कुछ important audio visual aids को जानेंगे तो शुरू करते हैं आज की वीडियो तो सबसे पहले audio visual aids जो होते हैं वो होते गया हैं तो सबसे पर इस आपको कि बता डू वीजुवएड के बाद कर लेते हैं वीजुवड होते क्या है जैसे हर क्लास्रूम में हर कॉलेजस में हर कि जो वहां पर हम मीटिंग करते हैं वहां Steah वाइट बोर्ट हम उसे देख के कोई छी समझते हैं यह किसी चीज को समझाते हैं हम उसे ब्लैक बॉर्स पर लेख देते हैं और उसे कोई देख के समझता है तो वह होते हैं из절 observing और audio जो एड्स है वो क्या होते हैं जिससे हम सुनके समझते हैं जैसे प्रोजेक्टर में आवाज आती है असके उसके समझते हैं तो अपर इसके डेफिनिशन देख लिए होते कि आये तो audio-visal aids are used to enhance presentation मतलब जो audio-video aids है वो कि enhance करने के लिए मतलब अपनी स्लाइड हो सकता है तो अब देखते हैं कौन-कौन से इंपोर्टेंट ओडियो वीजल एड्स है कैसे कैसे जो ओडियो वीजल एड्स होते हैं और क्या-क्या नाम है और लग उसमें क्या-क्या होता है तो शुरू करते हैं है तो करने वाले हैं some important audio visual aids अब क्या क्या होते हैं इसमें तो सबसे पहले आ जाता है overhead transparency, overhead transparency का मतलब है एक तो transparency होती है make करने को तो सबसे में आपको बता दू कि transparency होती है transparency का मतलब होता है कि जैसे बुक अपनी वाइंड करने जाते तो वह एक क्या यहां पर देख सकते हैं तो उस पर क्या होता है वह पहले अभी निए इसका इतना चलन है पर पहले था क्या करते हैं जो भी इंफॉमेशन थी वह फोटोकोपी करबा लेते हैं तो एक तो इसके एड्वेंट यह होता था चैनल की मतलब इसे क्या करते थे है काड़ बोर्ड यह एक काफी शागता था जंतने को फ्लीक्सिबल होती ढगा है जिसंदे अको लिटल स्पेस करती थी interested अगर हम इसे cardboard पर भी लगा दे तभी यह इजी होती थी और इसका एक और advantage यह था कि मालों अगर हमने कोई point नहीं लिखा को information transparency लिखना चाहते थे या कोई present करना चाहते थे हमने नहीं लिखा तो हम क्या कर सकते थे दुबारा भी इसको marker के साथ लिख सकते थे तो अब हमने यह पढ़ लिया यह था overhead transparency अब हम next पढ़ने जा रहे हैं तो पढ़ते हैं अब हम पढ़ने वाले हैं slides अब slides क्या होता है जैसे हम powerpoint में slides मनाते हैं जैसे हम एक क्या कहते हैं वह नहीं के लिए points ले सकते हैं उसमें डाल सकते हैं तो जो slides होती है वो काफी professional होती है देखने में इसमें color photographs use कर सकते हैं जो helpful होती है presentation को मतलब बढ़िया दिखाने के लिए effective दिखाने के लिए ठीक है तो इसके जो cost होती है एक picture कैसे आएगी कोई left से आएगी कोई right से आएगी ठीक है तो यह काफी बढ़िया होती है इसको हम कहां पर जैसे हम कौन-कौन से जो technology जो offer करती है slides को हम इसको project projector में मतलब pen drive लगा के project करती है जैसे smart classes में भी देखते हैं इसे तो यह काफी मतलब एक तो बढ़िया होती है साथ में यह काफी professional देखती है ठीक है तो अब हम करेंगे flip chart flip chart क्या होता है हमने अपने school time में या फिर अपने college time में कभी न गभी किसी ने न चार्ट बनाए कुछ points लिख देने हैं जिससे जो हमेरे presentation देनी है वो अच्छी तरह से समझ आ सके तो यह flip chart होते हैं वो large piece of paper होते हैं हम उसको easel पे लगाते हैं easel का मतलब होता है stand easel का मतलब होता है stand ठीक है मलब पीछे हम stand पे इससे लगा देते थे क्योंकि हम चार्ट चार्ट फोल्ड ह हो जाएगा यहां फिर मलब बार-बार हिलेगा डूलेगा तो मैं इससे स्टैंड पे लगा देते थे और यह जो था वो काफी helpful था इंट्रक्ट करने के लिए audience के साथ information को clarifying करने के लिए ठीक है तो flip chart है इसके advantages के आ जाते हैं काफी cheap है ज्यादा पैसे नहीं लगते और इस audience बैठी है हमारे पास 200-300 बंदा बैठा तो हम कैसे दिखा सकते हैं एक चार्ट के थू तो मतलब इसके advantages भी आ जाते हैं और काफी disadvantages भी आ जाते हैं अब हम अगला पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है है shawcboards and whiteboard यह तो आज भी हम काफी प्रचलन में यह whiteboards and black and whiteboards तो which 하고 boor невाले क्लास रों में देखते हैं चॉइक्षा एवaya मतलब इसके बुए कई advantages and disadvantages as flip चार्ट अब इसके addition में चार्ट मतलब इसकी चॉक्वांटेस्ट थे अब इसकी advantages लें तो disadvantages भी होनगी निए जैसे हम अगर हम चॉक बोड की बात करें तो कई वरी चॉक डस्ट इतनी मैसी होती है हमारी जो परफेशनलिजम लुक है उसे ऐल्मिनेट करती है और जो मार्कर होते हैं इसमें हमें अगर वाइट बोड यूज करें तो में मार्कर वो लेने चाहिए जो इरेजेबल टाइप नहीं है यह नहीं हमें कि अपनी प्रेशन desafusion जरने जा रहे हैं और आलो परमेंटंटो जिए फिस से ना रिज़ह हो रहा है तो हमारी अपने प्रेशनलिजम इसमें समझाहां इसमें कि वह फोस्टर पिचर है हमें इसको बैक्टमर्य इस भोडी कार्वामें घट्डेश प् मोटा कार्डबोर हो चाहिए इसे बहुता कृट एक बाल पना चाहिए इसको एक अच्छे कार्डबोर से काल पर पीछ अच्छे स्पोर्ट पर लगाते हैं Quindi द Connect पर एक उले ना प्र प्र भीड़ से लेना क्यों में या तकर एक ऐसा stand डूनना है जो काफी strongly enough हो इसे hold करने के लिए और इसमें यह नहीं होना चाहिए कि आप chart को पकड़ के खड़े हो गए और आपका face पीछे बदलब छिप गया है और आप इसे बता रहे हो तो इसमें यह चीज अच्छी नहीं लगती है नेक्स आजाता है objects and models अब objects and model क्या होता है हमने model या किसी object के थरूँ हमने पढ़ाना जैसे मालो अगर हमने कोई building बनानी है हम अपनी presentation कर रहे हैं तो हमने क्या करना है हम building बना रहे हैं तो हमने एक छोटा सा model बना लिया कि हाँ इस जगह पर यह वाला रूम होगा इस जगह पर यह चीज होगी और इस जगह पर यह चीज होगी तो मलब इसमें models और objects को दिखाके अपनी जो बात हैं अपनी वो सामने रख सकते हैं अपनी audience के सामने नेक्स्ट आये तक computer presentation जैसे मैंने आपको पहले बताया है तक computer presentations बना सकते है slideshows तक हम इसे project कर सकते हैं computer screen पर यहां फिर हम projectors के थूँ इसे प्रोजेक्ट कर सकते हैं हम इसे कैसे मना सकते powerpoint ऐसे कई application जिससे हम अपनी presentation बना सकते हैं ताकि हम जो अपने words है हमारे जो मारे ideas और audience से कम पहुंचा सके effectively और बहुत बढ़िया तरीके से पहुंचा सके तो इसमें LCD display का यूज कर सकते हैं हमें projector का यूज कर सकते हैं images दिखा सकते हैं audio videos दिखा सकते हैं ताकि जो हमारी क्या करते हैं वह मारी जो efficiency में अच्छी रहे और हम दिखा सके कि हम तुमारे क्या क्या आइडियास हैं हम computer presentation के use करके और एक तो इसकी जो revision है वह भी simple मालो अगर हम कोई चीज पॉइंट भूल गया तो हम अराम से video tapes है वह एड़ कर सकते को फिल्म क्लिप से एड़ कर सकते हैं ताकि कोई चीज दिखाने के लिए ठीक है तो इसमें एक तो क्या होता है इसका benefit यह होता है ताकि यह प्रफेशनल ही होती है और यह हाई quality लुक देती है presentation को और हम इसका example दे सकते हैं इसकी वीडियो टेप्स और फिल्म क्लिप्स के जरी एक्टिविटीस का action का यह फिर कोई भी चीज हम प्रैक्टिस कर रहे हैं यह फिर कोई बीचीज हम जो एक्टिविटीस हम करना जाते हैं तो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ तो वीडियो अच्छी रखी तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर माई चैनल तो आज की वीडियो में हमने कर लिया है ओडियो वीडियो एड्स तो इसके एड्वांटेज से आप देखी सकते हैं इसके एड्वांटेज एक तो बैस्ट मोटिवेटर है फंडमेंटल वेर्बल इंस्ट्रक्शन पिलियर इमेज हमें मिल जाती है कैसे हमें मतलब देखने से हमें सब चीज समझा ज जाते हैं तो इसके जो है अगये तो आज की वीडियो में बस हमने यह पूरा टॉपिक जो था हमारा ओडियो वीजुल एड्स वाला यह हमने पूरा कंप्लीट कर लिया तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी लाइक सब्सक्राब एंड शेर माइच एनल थैंक्स